नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर खुशबू आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने Sahas Homeopathic चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे vitamin H या फिर बायोटिन के बारे में। vitamin H या बायोटिन पानी में घुलनशील बी कॉम्प्लेक्स विटामिन समूह का एक हिस्सा है। बी कॉम्प्लेक्स शरीर में भोजन से मिलने वाले कार्बोहाइड्रेट को ऊर्जा या ग्लूकोज में बदलने की सहायक है। यह शरीर में प्रोटीन और वसा के मेटाबॉलिज्म के लिए भी ज़रूरी होता है। बी कॉम्प्लेक्स विटामिन स्वस्थ त्वचा, बाल, आंख और यकृत के लिए भी अत्यंत आवश्यक है। ये तंत्रिका तंत्र के ठीक तरह से काम करने में भी मदद करते हैं। बायोटिन शरीर में कार्बोहाइड्रेट, वसा और अमीनो एसिड के मेटाबॉलिज्म में सहायता करता है। यह भ्रूण के सामान्य विकास के लिए अत्यंत ज़रूरी है। यह बालों और नाखूनों को मजबूत बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। शरीर में बायोटिन की कमी डायबिटीज, मधुमेह को गंभीर बना सकती है। ऐसा इसलिए होता है कि बायोटिन ग्लूकोज के चयापचय में कई तरह से जुड़ा होता है। इसकी कमी से ग्लूकोज का सही से मेटाबॉलिज्म नहीं हो पाता और यह ज़्यादा मात्रा में खून में मौजूद रहता है। जानते हैं vitamin H की कमी के सिम्टम्स। लंबे समय तक एंटीबायोटिक दवाइयों के सेवन, क्रोन डिजीज, अंडे की सफ़ेदी का सेवन, अल्कोहल का सेवन आदि के कारण कुछ लोग इसकी कमी का शिकार हो जाते हैं। बायोटिन की कमी को जानने के लिए कोई टेस्ट उपलब्ध नहीं है, लेकिन कुछ लक्षणों के आधार पर इसकी कमी होने का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, जैसे बालों का झड़ना, गंजापन, बालों का रंग उड़ना, चेहरे पर लाल पपड़ीदार दाने, नाखूनों का टूटना, परतदार होना, नवजात शिशु में बालों में पपड़ी, पैच, रूसी, शिशु की आंख, गाल पर रैशेस, डायपर रैश, सूखी पपड़ीदार त्वचा, होंठों के कोने पर दरार पड़ना, मोटी सूजी हुई मेजेंटा रंग की जीभ होना, आंखों में सूखापन, भूख न लगना, टेस्ट न आना, थकान, कमजोरी, नींद न आना, डिप्रेशन। बायोटिन का उपयोग कमजोर नाखून तथा कुछ अन्य रोगों के उपचार में भी प्रयोग किया जाता है। हैं vitamin H के स्रोत। बायोटिन पकाए अंडे, विशेष रूप से अंडे की जर्दी तथा लीवर, मीट, सूखे मेवे, बादाम, मूंगफली, अखरोट, सोयाबीन, फलियां, साबुत अनाज, फूल गोभी, केले, मक्का, सोयाबीन और मशरूम आदि में पाया जाता है। की वीडियो में इतना ही। तो आज की वीडियो में हमने जाना vitamin H के बारे में। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।